Hello everyone, welcome back to my channel आसकी वीडियो में हम बात करेंगे कि DNC के बाद दर्द कितने दिन तक बना रहता है काफी लेडिजे इस तरह का सवाल पुछती है कि मैडम हमको पेन कितने दिन तक बना रहेगा DNC के बाद तो देखे DNC के बाद DNC काफी छोटा ओपरेशन है तो DNC के बाद आपको पेन 5-6 दिन बना रहेगा यानि कि मैक्जिमाम एक हपता लेकर चलिए आप 7 दिन लेकर चलिए तो बना रह सकता है तो इसमें आपको डॉक्टर पेन के लिए पेन किलर भी देंगे तो उसकेस में आपको डॉक्टर को दिखाने के आवशकता होती है क्योंकि वहाँ पे हो सकता है कि आपको इंफेक्शन हो गया हो या फिर DNC इनकम्प्लीट रह गई हो तो यहाँ पे इस तीज को आपको नेगलेक्ट नहीं करना है और डॉक्टर को इनफर्म करना है टिपिकली दो से तीन दिन तक पेन यहाँ पे रहता है लेडिजों को ओडिनसी के बाद बहुत ही काम ऐसी महलाई होती है जिनको की एक हपते तक भी हलका क्रैंपिंग होना मरोड होना हलकी फुलकी किसी किसी टाइम मरोड होना नॉर्मल है तो इसको आपको बिल्कुल सीरिच होके Cambria कि नहीं लेना है कि हम को इस तरा दो से तीन दिन ही bleeding होता है जादा कुछ होता नहीं है कुछ-कुछ लेडियों को एक हपते तक चलता है हलका फुल का bleeding तो आज के लिए बस इतना ही उमेद करते हुए छोटी सी वीडियो आपके लिए helpful रही होगी रही हो तो like, share, comment जरूर करें और हमाई चैनल को जरूर subscribe करें स किसी topic पर वीडियो चाहते हैं तो नीचे comment में जरूर लिखें, Instagram, Facebook पर भी अपने सवाल हमसे कर शकते हैं, link आपको नीचे description मिल जाएगा, तो चले फिर मिलते हैं किसी और interesting वीडियो के साथ, thank you, thanks for watching.